इस तरह की layer wali mathri या दिवाली में कोई ऐसा स्नैक्स जो देखने में खूबसूरत लगे, खाने में भी बहुत अच्छा लगे और बनाने में बहुत ही आसान हो, ये हम सभी का सपना होता है। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आप बहुत ही आसानी से मल्टीपल लेयर्स वाली ये मठरी बना पाएंगे, जिसे बनाने में 10 मिनट लगेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, अगर मेरी मम्मी का वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा देना। Bye bye.
मेजरमेंट की बात करें तो यहाँ पे मैं एक कप मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार कम या ज़्यादा मैदा डाल सकते हैं, दो कप, तीन कप। यहाँ पे एक कप मैदे में आधा छोटा चम्मच नमक जाता है, या फिर आप अपने स्वाद के अनुसार भी नमक डाल सकते हैं। इसका थोड़ा सा स्वाद बनाने के लिए मैं थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ नमक से भी इसे बना सकते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद मोइन डालेंगे। मोइन यानी तेल या फिर घी जो हम इसमें डालते हैं, जिसकी वजह से हमारे जो स्नैक्स हैं वो खस्ता बनते हैं। तो आपने जितना भी आटा या मैदा लिया है उससे आठवां हिस्सा आपको यहाँ पे तेल डालना होता है। मैं अगर यहाँ पे चम्मच से डाल रही हूँ, इस तरीके की जो चम्मच होती है जो हम चाय पत्ती में रखते हैं, तो एक कप मैदे में मैंने तीन चम्मच तेल डाला है। आप तेल के बजाय घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर वनस्पति घी भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। पहले ये आटे जैसा लग रहा था, लेकिन अब ये समुंदर की रेत जैसा लग रहा है। यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए होती है। आप अगर हाथों में से लेकर ऐसे दबाते हैं तो इसकी एक गुठली जैसी बन जाती है। इसके अलावा मैंने लास्ट में जो डाला था वो है एक पिंच सोडा। इससे थोड़ी सी फूलती हैं हमारी मठरियाँ। अब हम इसका आटा लगाएंगे, जिसके लिए हमें कम से कम पानी इस्तेमाल करना है। बहुत थोड़ा सा पानी लगता है इसे गूंदने में, क्योंकि हमने एक कप ही मैदा लिया था और जितना कम पानी आप डालते हैं उतनी बढ़िया हमारी ये मठरियाँ बनके तैयार होती हैं। धीरे धीरे से आप इसे गूंद लें, एक सख्त सा आटा लगा लें। और क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा सोडा डाला है, पानी से गूंदा है, तो इस आटे को सेट होने के लिए हम कम से कम दस मिनट देंगे। तो इसे मैं ढक के साइड में रख देती हूँ सिर्फ दस मिनट के लिए। दस मिनट होते हैं तब तक हम इसका एक साटा तैयार कर लेते हैं। जो हम लेयर और जो परतों वाली मठरी बनाने वाले हैं उसके लिए एक यहाँ पे स्लरी जैसी बनानी होती है। तो यहाँ पे करीब दो तीन चम्मच मैंने मैदा ले लिया है। आप यहाँ पे मैदे के बजाय हमारा नॉर्मल गेहूं का आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे तेल। जितना आप मैदा डाल रहे हैं उससे डबल क्वांटिटी या फिर ट्रिपल क्वांटिटी में तेल हमें डालना होता है। ऐसी कोई फिक्स मेजरमेंट आपको नहीं बता रही हूँ। जब इस तरीके से एक पेस्ट जैसा बन जाए तब आप इसमें तेल डालना बंद कर दें। अब इसी की हेल्प से हम लेयर्स बनाएंगे उस आटे की। चलिए दस मिनट हो चुके हैं, आटे ने अच्छे से रेस्ट कर लिया है। अब एक बार फिर से इसे इस तरीके से मसलेंगे। ज़्यादा मसलने की कोई ज़रूरत नहीं होती, बहुत ही कम मेहनत वाला ये स्नैक है, बहुत ईजिली बन जाता है। अब इसे मैंने ऐसे फैला लिया है और इसे दो टुकड़ों में बांट लूँगी। आप चाहें तो इसके तीन टुकड़े भी कर सकते हैं। अगर आपका चकला छोटा है तो तीन टुकड़े कर लें।
अब इसमें से एक टुकड़ा लेंगे और इसे इस तरीके से गोल करेंगे जैसे हम रोटी के लिए, पराठे के लिए करते हैं। उसके बाद में इसे फैलाएंगे। फैलाने के लिए किसी भी आटे या तेल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसके अंदर तेल डाला है, जिसकी वजह से ये चकले और बेलन पे नहीं चिपकता। बट फिर भी बाई चांस अगर आपकी ये रोटी चिपक रही तो आप हल्का सा तेल लगा सकते हैं। जितना हो सके उतना पतला फैला लें। पतला फैलाने के बाद आपको इसके ऊपर वो साटा लगाना है जो हमने पहले बनाकर तैयार किया था। ये साटा जो है यही हमारी परतें यानी कि लेयर्स बनाने वाला है, तो इसे लगाने में कंजूसी ना करें। बस इतना देखें कि ये हर तरफ लग चुका है इवनली। और इसे लगाने के बाद हमें इसके ऊपर सूखे आटे का छिड़काव करना है। तो आप इस तरीके से सूखा आटा डाल दें। आप जो चाय की छलनी होती है उसे यूज़ करके भी फैला सकते हैं, उससे ज़रा इवनली फैल जाता है। अब ये दो चीज़ें हमने इसलिए लगाई हैं, साटा और ये सूखा आटा, ताकि जब हम इसे फोल्ड करें तो आपस में ही आटा चिपके ना और फिर इसकी अच्छी सी परतें और लेयर बने। तो ये देखिए, पहले इस तरीके से लेफ़्ट और राइट से मैंने अंदर की तरफ किया है, अब ऊपर और नीचे से अंदर करेंगे। देखिए एक पराठे जैसा कुछ बन गया है। अब हमें फिर से बेलना है। जितनी आपको लेयर्स चाहिए उतनी बार फोल्ड करते हुए आपको इसे बेलना है। ये आपके ऊपर है आपको कितनी लेयर्स चाहिए। जो शुरुआत में आपने वीडियो में देखा था, अगर आपको उतनी चाहिए तो जितनी बार मैं फोल्ड कर रही हूँ आप बस उतनी बार करें, उससे ज़्यादा चाहिए तो एक दो बार और कर सकते हैं। अब इसे इस तरीके से बेलने के बाद एक बार फिर से सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। जो हमने साटा बनाया था उसे लगाएंगे और उसके ऊपर हम आटे का छिड़काव करेंगे। अगर आप सिर्फ तेल और सूखा आटा लगाते हैं तो भी चल सकता है, मतलब आपको अच्छे से तेल लगाना है और उसके ऊपर सूखे आटे को इस तरीके से छिड़काव करना है। तो फिर क्या होगा, फोल्ड करने के बाद भी आपस में चिपकेगा नहीं और हमारे अच्छे लेयर्स बनेंगे। अब जब दूसरी बार फोल्ड कर रहे हैं तो हम सिर्फ लेफ्ट और राइट से फोल्ड कर रहे हैं, ऊपर और नीचे से नहीं। अब इसे बेलेंगे, पर बेलने के लिए हमारा चकला छोटा है, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, इसका एक टुकड़ा ऐसे साइड में रख देती हूँ, दूसरे टुकड़े को ऐसे चकले के ऊपर रखूँगी और इसे लंबी तरफ बेलूँगी, यानी कि नीचे ऊपर नीचे ऊपर। हमें साइड की तरफ नहीं बेलना है, नहीं तो हमारी जो मठरियाँ बहुत ज़्यादा लंबी बनेंगी। बाद में हम इसे कट करने वाले हैं तो वैसा हमें नहीं करना है। ये देखिए, अगर मैं पूरा एक साथ बेलती तो हमारा जो चकला है वो छोटा पड़ता, हम इसे बेल नहीं पाते, इसलिए आधा ही टुकड़ा लिया है। अगर आपका चकला बहुत ही छोटा है तो आप तीन टुकड़े भी कर सकते हैं और इसे इस तरीके से ऊपर नीचे ऊपर नीचे बेलते जाएं। ऑलरेडी इसमें इतनी परतें हैं कि कुछ देखिए अभी से ही फटनी शुरू हो गई हैं, तो जब हम इसे तेल में फ्राई करेंगे तो बहुत ही बढ़िया सी हमारी लेयर्स आ जाएंगी। ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पे चिपक गया है, कोई बात नहीं, इसे हम दूसरे आटे में डाल देते हैं। अब इसे कट करेंगे ऐसे लंबे लंबे, जैसे स्टिक्स होती है फ्रेंच फ्राइज़ की या फिर हमारी मठरियों की स्टिक होती है, इस तरीके से सारा कट कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे।
आप इन सारी चीज़ों को फ्राई करने से पहले मैं यही सजेस्ट करूँगी कि जितना आटा है उन सारे की ऐसी स्टिक बना के साइड में तैयार कर लें और बाद में ही फ्राई करें। अगर आप वीडियो में देख पा रहे हैं इसमें बहुत सारी लेयर्स ऑलरेडी जनरेट हो चुकी हैं। तो आप क्या करेंगे, ये सारी स्टिक्स उठाएंगे, साइड में रखेंगे। आप सोच रहे होंगे कि बहुत सारा आटा है, एक साथ बना के रख लेंगे तो आपस में स्टिक्स चिपक जाएगी, तो ऐसा कुछ तो ऐसा कुछ नहीं होगा। मैदे में इतना सारा तेल होता है कि वो आपस में चिपकता नहीं है। अब इसे फ्राई करने के लिए आपको मीडियम हॉट ऑयल में इसको फ्राई करना है। पहले तेल को अच्छा गर्म कर लें, फिर अपने गैस को मीडियम पे लाएं, मीडियम से लो के बीच, और फिर इसे फ्राई करें। एक और चीज़, यहाँ पे आपके तेल में जितनी जगह है वो सारी भर दें, मतलब बहुत सारी एक साथ आप स्टिक्स डाल दें। इससे क्या होता है, तेल का जो टेम्परेचर है, तेल की जो गर्माहट है वो कम हो जाती है और हमारी ये जो मठरी हैं बहुत ही खस्ता बनती है। खस्ता बनने के दो तीन कारण होते हैं। पहला, आपने इसके अंदर मोइन डाला शुरुआत में, और दूसरा कि अगर आप इसे स्लो पे बनाते हैं तो ऑब्वियसली ये कड़क होती है, खस्ता बनती है। अगर आप इसे फास्ट पे बनाएंगे तो जल्दी से ऊपर से जल जाएगी, अंदर से नरम रह जाएगी। तो मीडियम से लो के बीच में आपको इसे फ्राई करना है और जब इस तरीके का कलर आ जाए तो निकाल लें। बहुत ज़्यादा ब्राउन ना होने दें, क्योंकि मैदा जो है वो तेल से निकलने के बाद भी पकता रहता है, अगर आपको नहीं पता तो। तो जब हल्की ब्राउन हो जाए तब आप इसे निकाल लें। बाहर निकालने के बाद ये अपने आप थोड़ी सी डार्क ब्राउन हो जाती है। तो आप देख पा रहे हैं एक एक लेयर इसके अंदर नज़र आ रही है। बहुत खस्ता, मुंह में जाते ही घुलने वाले ये बनेंगे। चाय के साथ ये तो बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन है। इसे बना के किसी पेपर टॉवल पे रखें और स्टोर कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। स्टोर करने के लिए आप किसी पेपर में इसे लपेटें और एक एयरटाइट कंटेनर में डालें जिसमें से हवा आर पार ना आती हो, तो बहुत ही आराम से आप महीना भर इसे खा सकते हैं। इसे कुछ नहीं होगा, ट्रैवलिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। चाय के साथ बहुत बढ़िया लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि फ्यूचर में वीडियो मिस ना करें।